दिलों के चिथरों को नाई चल जा तुम अपनी वहू को मेरे पास भेज़ दो कृष्ण प्रसाद मैं आपसे अपने बेटे की रिहाई की भीक मांगने आया हूँ कुछ एहसान तो आपने अपने मर्जी से किये थे कुछ मैं आपसे मांगने आया हूँ कृष्ण प्रसाद मांगने वाले को सिर्फ भीक देता है मगर तुम उन भीकारियों मेंसे हो जो सिर्फ दुत्कार के काबिल है सचाएं क्या है हुदूर ये तो मैं नहीं जानता मगर मैं ये जरूर जानता हूँ कि जिसे आपके ऐसा बड़ा आदमी मुझरिम कह दे उसे बेकुसूर कोई भी साविट नहीं कर सकता आपके तहर ने मेरी कमर तोड़ दी है हुदूर मैं आपके सामने हाथ चोड़ता हूँ मेरे दीपपको छोड़ दीजिए ये जानते हैं भी कि उसने मुझे जलील किया मेरी कमपनी में लाग हो रुपे का गबन किया कृष्ण प्रसाद इज़त और दौलत दोनों को एक साथ गवा कर खुश रहने वालों में इस तनाई है रहम कीजिए मुझे मैं बहुत ठक गया हूँ मेरे बुढ़े कंदों पे एक बदनामी को बहुत बड़ा पुझा पड़ा है छोड़ दीजिए मेरे बेटे को ठीक है मैं तुमारे बेटे को छोड़ देता हूँ तुम अपनी वहू को मेरे पास भेज़ दो कृष्ण प्रसाद यमीने ये किसी गरीब की गर्दन नहीं है एक टाइकून का गिर्यपान है उड़ा गे भार फिक दो इने कमी ने पहले मेरे बेटे को फ़दा दिया अब मुझसे मेरी बहु मांगता है अब मैं तो तुझे देवता समच्चा था और तू निकला सिर्फ एक आदमी और वो भी एक नीज और गिरा हुआ आदमी मिट जाएगा तू बर्बाद हो जाएगा तू लोग ठूकेंगे तेरे इतिहास पर और लानत भेड़ेंगे तेरी हस्ती पर ये नेरी बद्दुआ है तेरे लिए समझे ये मेरा श्रॉब है तुझे कृष्ण परशाद आज मुझे पहली मर्दा पता चला कि इतने बड़े में रहने वाला शख्स इतना च्छोटा भी हो सकता है जिस महबत को तो अपनी महबत के बल से देखान खार अश्स मोबत को अपनी कायरता चलकपर से आशिल करना चाता है आज मुझे पता चला कि तेरे मासूम और भौले चेरे के पीचै एक शैतान एक भेड़िया रहता है पास्टार तू महबत में मिठा जरूर है मगर महबत के फलस्थे को नहीं समझा तू बहुत तूंचा फलस्था है और मैं यहाँ तेरी शराड़तों को रफू करने आया था तेरी बत्तमीजों को रफू नहीं कर सकता मैं मैं जा रहूं अरे जा मुझे किसी की जरूट नहीं है अरे जब मैंने अपने दिल में रहने वालों के जाने का अफसोस नहीं किया तो घर से जाने वालों की परवा क्या करूँगा मास्टर तो सिर्फ बातों की चिंदिया रफू कर सकता है दिलों के चितरों को नाए चल जा कोई जरुत लिए मुझे किसी के